आपका सवाल एक है, आतंकवाद विरोध दिवस किस दिन मनाया जाना है? ए 12 मई, बी 24 मई, सी 21 मई, डी 28 मई। सही जवाब है सी 21 मई। आपका सवाल दो है, सशस्त्र सेना झंडा दिवस किस दिन मनाया जाना है? ए 7 सितंबर, बी 7 दिसंबर, सी 7 फरवरी, डी 7 अप्रैल। सही जवाब है बी 7 दिसंबर। आपका सवाल तीन है, पुलिस स्मृति दिवस किस दिन मनाया जाना है? ए 8 अक्टूबर, बी 15 अक्टूबर, सी 19 अक्टूबर, डी 21 अक्टूबर। सही जवाब है डी 21 अक्टूबर। आपका सवाल चार है, 31 मई किस रूप में मनाया जाना है? A Father's Day, B anti tobacco day, C teachers day, D mother's day. सही जवाब है बी एंटी टोबैको डे। आपका सवाल पाँच है, 21 जनवरी को निम्नलिखित में से किसका जन्म दिवस मनाया जाता है? A Subhash Chandra Bose, B Guru Gobind Singh, C Rabindranath Tagore, D Chandrashekhar Azad. सही जवाब है बी गुरु गोविंद सिंह। आपका सवाल छह है, प्रतिवर्ष किसकी स्मृति में 13 फरवरी को महिला दिवस मनाया जाता है? ए इंदिरा गांधी की, बी लक्ष्मीबाई की, सी सरोजिनी नायडू की, डी कमल नेहरू की।
सही जवाब है सी सरोजिनी नायडू की। आपका सवाल सात है। पाँच सितंबर किस रूप में मनाया जाता है? ए श्रमिक दिवस, बी महिला दिवस, सी बाल दिवस, डी शिक्षक दिवस। सही जवाब है डी शिक्षक दिवस से। आपका सवाल आठ है। राजीव गांधी का जन्म दिवस 20 अगस्त किस रूप में मनाया जाता है? ए संकल्प दिवस, बी राष्ट्रीय एकता दिवस, सी आतंकवाद विरोध दिवस, डी राष्ट्रीय सद्भावना दिवस। सही जवाब है डी राष्ट्रीय सद्भावना दिवस। आपका सवाल नौ है। बाल दिवस कब मनाया जाता है? ए चौदह जुलाई, बी चौदह अक्टूबर, सी चौदह नवंबर, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है सी चौदह नवंबर। आपका सवाल दस है। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाना है? ए नौ जनवरी, बी एक फरवरी, सी बारह मार्च, डी पंद्रह अगस्त। सही जवाब है ए नौ जनवरी।